हमारी रगों में है आज हम तो एक सो चालीस करोड है अगर चालीस करोड गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते हैं अगर चालीस करोड आजहादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं आजहादी लेकर के रह सकते हैं तो एक सो चालीस करोड देश की मेरे नागरीक एक सो चालीस करोड मेरे परिवार जान अगर संकल पर ले करके चल पड़ते हैं एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं कदम से कदम मिलाकर कंद से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं तो चुनोतियां कितनी भी क्यों नहों अभाव की मात्रा कितनी हित्तिव्र क्यों नहों संसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी हर चुनोति को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विशिद भारत का लक्ष प्राप्त कर सकते हैं अगर 40 करोर देशवासी अपने पुर्शार से अपने समरद्ध भारत बना सकते हैं तो 140 करोर देशवासी उसी भाव से सम्रद्ध भारत भी बना सकते हैं साधियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्ध हैं और आजहादी मिली आज ये समय हैं देश के लिए जीने की प्रतिबद्ध आगा अगर देश के लिए मरने की प्रतिबद्ध आजहादी दिला सकती हैं तो देश के लिए जीने की प्रतिविद्धता सम्रुद्ध भारत भी बना सकती है साध्यों विक्सिक भारत 2047 इस दरब भाषन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिशम चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिये जा रहे हैं और हमने देश वाजशियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रतनता है कि मेरे देश के करोरों नागरी को ने विक्सिक भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये है हर देश वाजशी का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देश वाजशी का संकल्प उसमें जलतता है युवा हो गुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीत हो आदिवासी हो पहड़ों में रहने वाले लोग हो जंगल में रहने वाले लोग हो शहरों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आज़ादी का 100 साल मनाएगा तब तक विक्षिद भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये है और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा? कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्किल केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा 2047 दिख्षिद भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनिफेक्चरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटीज ग्लोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतनी सालों के बाद हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा आनाज पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पहुँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाओ दिया कि देश-बैस्थानी अस्वराज के संस्ताओं से ले करके अनेक इकाईयां है उन सब में गवन्नांस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके पती चिंता जाहिल की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय ववस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सिटी बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकूर्दिक आपदाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिछ में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो परमपरिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब हाँ भारत की परमपरिक काउसदिया और मेलनेग हप के रुपे भारत को विक्षित करना चाहिए कोई कहते है कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकॉनमी बनना चाहिए साथियों में इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाचियों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामान ने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये है मैं समझता हूँ जब देश वाचियों के इतनी विशाल सोच हो देश वाचियों के इतने बड़े सपने हो देश वाचियों के इन बातों में जब संकल्प जलतते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विश्वात नहीं उचाही पर पहुंच जाता है और चाजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सिरब कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिश्व के परिदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाउँ में समय सिवा में बिजली पहुँचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब यह तै होता है का आजहांदी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिन्दी की विजारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुँच जाती है तब सामान ने मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब लार किर्जए स्वच्च भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंग्ती में बैटे विए लोग हो गाउं के लोग हो गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्चता क्या बातावन बन जाए स्वच्चता की चर्चा हो स्वच्चता के संदन में एक दूसरे को रोक तोकने का निरंतर प्रयाद चलता रहे मैं समझता हूं कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे जल जीवन मिशन के तहट इतने कम समय में नए बारा करोर परिवारों को जल जीवन मिशन के तहट नल से जल पहुँच रहा है आज पंदरा करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके है हमारे कौन लोग बन चित थे इन वेवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समाज के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे मेरे दलीत मेरे पीडीत मेरे शोशीत मेरे आदिवासी भाईबेन मेरे गरीब भाईबेन मेरे जुकी जोपनी में जिन्दिकी गुजारने वाले लोग बही तो इन चीजों के अभाओं में जी रहे थे हमने अनेक ऐसे प्राथवी के आवसक्ताओं की पूर्ती के लिए जो प्रयास किया और उसका परणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है हमने वोकल फॉर लोकल का मंत्र दिया आज मुझे खुसी है कि वोकल फॉर लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है हर डिस्टिक अपने पैदावर के लिए गर्व करने लगा है वन डिस्टिक वन प्रोड़क का माहुल बना है अब वन डिस्टिक वन प्रोड़क को वन डिस्टिक का वन प्रोड़क एक्सपोर्ड कैसे हो उस दिशा में हर ज इंकर पर लिया था कि जीट ट्वेंटी समू के देशों ने जितना किया है उसे जावदा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के शेट्रमा आत्म निर्भर मंडे के लिए ग्लोबल बार्मिंग की चिंताओं से मुक्ति परने के लिए हम ने काम किया है साथ्यों देश पुरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है साथ्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोरणा के वो संकिट काई विश्व में सबसे तेज गती से करोड़ों लोकों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ यही देश है जो कभी आताई आतांकवादी हमें आकर के मार के चले जाते थे जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइड करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइड करती है तो देश के नौजमानों का सीना उंचा हो जाता है तंज जाता है गर्व से भर जाता है और यहीं बाते हैं जो आज 140 करोर देश्वास्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वास से भरा हुआ है साथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारिश प्रयास हुआ है रिफॉम की परंपरा को सामर्थ दिया गया है नकर तरीकों के नकर नकर नकषु को लेकर के और जब राज नितिग नेत्रुत्व की संकल पश्चति हो दड़ बिस्मात हो जब सरकारी मसिनरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुट जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निश्चित प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश वासियों हम ये न भूले कि देश उस परिस्टिस्यों सभी दसकों तक भी आज़ादी के बाद समय बिताया है जब होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा अरे हमें क्या मेहनत कने की जरूता है अरे मामला है आजने पेड़ी दिखेंगी अरे हमको मोका मिला है यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओ कि वो कोई बाबाल उड़ जाए पता नहीं क्यों देश में स्टेटस को का माहूल बन गया था जो है उसी ये गुजाना कर लो यही का माहूल बन गया था